Reverse constant max H X drive वाला गियर मिल जाता है।
इंडियन ट्रैक्टर है।
इंडस्ट्रीज़ में सबसे ज़्यादा डिफरेंट फिटिंग के साथ में आने वाली single acting hydraulic power steering मिल जाती है।
अपनी
श्रेणी में ये मात्र इकलौता ऐसा ट्रैक्टर है जो कि सेवन स्पीड एपेट्रा पीटीयू के साथ में आता है।
है।
Heavy duty company fitted single distributor valve मिल जाता है।
टाप है।
टॉपलिंग के तीन point fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते में मिलते हैं हाइड्रोलिक और पावर स्टेयरिंग के अंदर डुअल पंप जो कि अट्ठाईस लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल सप्लाई देके हाइड्रोलिक और पावर स्टेयरिंग के अंदर शानदार परफॉर्मेंस करने का अवसर ने जो है इस ट्रैक्टर को fully side shift gear box के साथ में लॉन्च कर दी।
इस ट्रैक्टर हैं। अब कंपनी देते हैं। हैवी दिया है।
कंपनी फिटेड 45 केजी का फ्रंट बम्पर मिल जाता है।
हैवी ड्यूटी है।
Straight forward adjustable company fitted front axle मिल जाता है।
हैं।
नमस्कार दोस्तों, आज की फिर एक नई वीडियो के अंदर हम इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज़ के अंदर 45 एचपी के एक ऐसे ट्रैक्टर का फुल डिटेल रिव्यू वीडियो लेके आए हुए हैं, जो कि अपने श्रेणी में सबसे ज़्यादा शानदार परफॉर्मेंस करने वाले इंजन के साथ में आता है। सबसे पहले बात करेंगे हम इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर मिलने वाले पंप की। तो यहाँ पर कंपनी ने जो है भैया आपको इसमें 28 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल कर, सप्लाई करने वाले डुअल डुअल पंप लगा के दिए हुए हैं, जिससे आपको हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। साथ ही यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक के अंदर सेपरेट ऑयल फ़िल्टर दिया हुआ है, जिससे आपको हाइड्रोलिक में बेटर क्वालिटी के ऑयल फिल्ट्रेशन के साथ में जाता है, जिससे आपके ट्रैक्टर की लिफ्ट बेटर सेंसिंग के साथ में वर्क करेगी। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में 12 वोल्ट डेढ़ किलो वाट तक की सेल्फ स्टार्टर मोटर मिल जाती है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो है आपको मैंने आपको जैसा कि शुरू में दिखाया था, ये tractor single acting hydraulic power steering के साथ में आता है। तो उसके अंदर जो है कंपनी ने सेपरेट जो है आपको इस ट्रैक्टर में ऑयल बॉक्स लगा के दिया हुआ है, जिससे आपके ट्रैक्टर की स्टेयरिंग लंबे समय तक स्मूथ परफॉर्मेंस के साथ में साथ देने वाली है। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर हम फ्रंट एक्सल के अंदर बात करेंगे तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में एकदम इस श्रेणी के सबसे ज़्यादा heavy duty adjustable front axle दिए हुए हैं। कंपनी फिटेड फ्रंट एक्सल मिल जाते हैं। फ्रंट बम्पर के अंदर बात करेंगे तो हैवी ड्यूटी कंपनी फिटेड 45 केजी का फ्रंट बम्पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो है आपको three stage Indian tractor industries के अंदर सबसे ज़्यादा success three stage oil bath pre type air cleaner मिल जाता है। बैटरी की बात करेंगे 12 वोल्ट पचहत्तर एच की बैटरी मिल जाती है। साथ ही इस ट्रैक्टर का रेडिएटर जो है आपको काफ़ी बड़ा दिया जाता है, जिससे इस ट्रैक्टर का जो इंजन है वो बहुत ही तगड़े लेवल के कूलेंट सिस्टम के अंदर वर्क करता है। बात करें दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर में स्टेयरिंग के अंदर, तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में single acting hydraulic power steering दी हुई है और ये जो स्टेयरिंग है सबसे ज़्यादा डिफरेंट फिटिंग एंड फिनिश के साथ में आती है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में बॉस कंपनी के डुअल डीजल फ़िल्टर मिल जाते हैं। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में इंजन ऑयल फ़िल्टर की पोजीशन मिल जाती है। इंजन के अंदर बात करेंगे इस ट्रैक्टर में जो आपको थ्री सिलेंडर का इंजन मिल जाता है, बॉस कंपनी के फ्यूल इनलाइन पंप के साथ में इस ट्रैक्टर का इंजन आता है। दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि हम इंजन के अंदर बात करें तो इस ट्रैक्टर में मिलता है 2500 सीसी का थ्री सिलेंडर वाटर कूलेंट 45 HP का इंजन, जो कि अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा 540 से लेकर ऑलमोस्ट 2200 रेटेड स्टैंडर्ड आरपीएम तक वर्क करता है।
साथ ही दोस्तों, यदि हम इस ट्रैक्टर में बात करें, जैसा कि हमने आपको स्टेयरिंग दिखाई थी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर की स्टेयरिंग के अंदर सेफ्टी का पूरी तरीके से ध्यान रखा हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर की स्टेयरिंग लंबे समय तक भैया बहुत स्मूथ परफॉर्मेंस के साथ में साथ देगी और बहुत ज़बरदस्त जो है आपको इस ट्रैक्टर की स्टेयरिंग में फिटिंग एंड फिनिश देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही दोस्तों, यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर में, जैसा कि हमने आपको इंजन के अंदर बताया 2500 सीसी का 45 HP इंजन मिल जाता है, जो कि इस श्रेणी में सबसे ज़्यादा शानदार परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हम फुल डिटेल रिव्यू कर रहे हैं, ये है न्यू हॉलैंड कंपनी की तरफ से आने वाला न्यू हॉलैंड का बत्तीस तीस एन एक्स, जो कि 45 HP के साथ में आता है। फ्रंट से यदि हम इस ट्रैक्टर में लुक की बात करें तो न्यू हॉलैंड कंपनी का डेलिकेटेड लुक लोगो मिल जाता है, दो हेलोजन लाइट, साथ में जाली का जो कॉम्बिनेशन है कंपनी ने बहुत शानदार तरीके से किया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर के रेडिएटर में पर्याप्त मात्रा में हवा लगती है, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन बेटर कूलेंट सिस्टम के साथ में परफेक्ट तरीके से वर्क करता है। बात करें दोस्तों, यदि हम इस ट्रैक्टर में टायर साइज के अंदर, तो इस ट्रैक्टर का जो आपको अगला टायर है छः बाय सोलह का मिल जाता है। गुड ईयर का कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर में टायर ऑफर करती है। पिछले टायर के अंदर यदि हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में तेरह छः अट्ठाईस का टायर देखने के लिए मिलता है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो आपको फुट स्टेपर है एकदम इंजन से कनेक्ट करके दिया जाता है, जिससे इस ट्रैक्टर के फुट स्टेपर की लाइफ काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाती है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में इंडिकेटर ब्रेकिंग लाइट का परफेक्ट कॉम्बिनेशन, साथ में heavy duty company fitted passenger grab handle जो है तीन जगह से सपोर्टिंग वार वाला मिलता है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में heavy duty company fitted driver grab handle देखने के लिए मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी के अंदर बात करेंगे, ऑलमोस्ट 45 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी ऑफर करता है न्यू हॉलैंड इस ट्रैक्टर में। चलिए ले चलते हैं आपको इस ट्रैक्टर के ऊपर की तरफ। तो यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है न्यू हॉलैंड का डेलिकेटेड मिलता है, जिसमें आपको एनालॉग टाइप में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जिसमें आपको fuel efficiency, battery service reminder, tractor के आरपीएम, ट्रैक्टर के टोटल ड्रिवन घंटे और ट्रैक्टर के टेम्परेचर जैसी इन्फॉर्मेशन आपको इस ट्रैक्टर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिल जाती है। साथ ही दोस्तों, यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर में ड्राइवर के राइट तरफ की, तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के नंबर ऑफ गियर जो है चार मिल जाते हैं। इसी में जो है आपको इस ट्रैक्टर में रिवर्स का गियर मिल जाता है। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में लो हाई का गियर मिल जाता है। ब्रेकिंग के अंदर बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में जो आपको multi plated oil immerse disc brake मिल जाते हैं। क्लच के अंदर बात करेंगे तो इसमें जो है आपको डुअल क्लच मिलती है। इसी से आप इस ट्रैक्टर का ट्रांसमिशन साथ में पीडीओ ऑपरेट करने वाले हैं। ये जो ट्रैक्टर है अपनी श्रेणी में बहुत शार्प कटिंग के साथ में आता है। चलिए दिखाते हैं, कटिंग देखें इस ट्रैक्टर की, बहुत ज़बरदस्त टर्निंग रेडिएशन है इस ट्रैक्टर का श्रेणी में। आरपीएम की बात करें, बाईस सौ रेटेड कंपनी क्लेम करती है। एकदम जीरो वाइब्रेशन है इस ट्रैक्टर में श्रेणी में। और यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में इंजन कट ऑफ लीवर, मिरर प्लेसिंग पोजीशन की बात करेंगे तो वो भी शानदार जगह में कंपनी ने प्लेस की हुई है, जिससे पीछे की तरफ़ की जो विजिबिलिटी है एकदम क्लियरली देखने के लिए मिलेगी। चलिए दोस्तों, ले चलते हैं आपको इस ट्रैक्टर में नीचे की तरफ़। उससे पहले एक फीचर्स और बताऊँगा। ये ट्रैक्टर जो है अपने सेगमेंट में देख सकते हैं, लिफ्टोमेटिक जो है आपको इस ट्रैक्टर में लॉकिंग सिस्टम मिल जाता है, जिसके अंदर आप जो है सेपरेट नेत बोनी से जो है जुताई और बोनी का अवसर मतलब जुताई बोनी कर सकते हैं। बात करें दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर में गियर की, तो इसमें जो है आपको आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स फुली कांस्टेंट में एक साइड शिफ्ट गियर बॉक्स मिल जाता है। पीटीयू का जो लीवर है यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो कि 540 स्टैंडर्ड आरपीएम के साथ में मल्टी गियर स्पीड लेके आता है। यहाँ पर जो है आपको ट्रैक्टर में टूल वगैरह स्टोरेज करने के लिए फाइबर का टूल बॉक्स मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट क्वालिटी के मटेरियल से बनाया जाता है। मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी की बात करें तो ठीक सीट के नीचे जो है आपको ट्रैक्टर में 12 वोल्ट की मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी मिल जाती है। सीट जो है आपको इस ट्रैक्टर में मल्टी एडजस्टेबल देखने के लिए मिलती है। साथ ही इस ट्रैक्टर में फेंडर के नीचे गैप की बात करें तो वो भी शानदार कंपनी ने मेंटेन करके रखा हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर के फेंडर पड़लिंग करते समय नहीं बुझने वाले। दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो आपको पीडीओ हार्स पावर मिलती है, इस श्रेणी में सबसे ज़्यादा मिलती है, बहुत शानदार मिलेगी, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करने वाली। चलिए बात करें इस ट्रैक्टर में पिछले हिस्से की फीचर्स की, तो यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में heavy duty company fitted single distributor ball भी मिल जाता है। साथ ही टापलिंग फंसाने के यदि हम बात करें तो तीन पॉइंट मिलते हैं, जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। पीटीयू के अंदर बात करें दोस्तों, इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर ये मात्र अपनी श्रेणी में इकलौता ऐसा ट्रैक्टर है जिसमें आपको सेवन स्पीड एपेट्रा पीटीयू मिलता है, जो कि मल्टी गियर स्पीड के साथ में आता है। साथ ही ये ट्रैक्टर आता है 45 एचपी के साथ में। इस ट्रैक्टर में मिलता है आपको 38 एचपी का मल्टी गियर स्पीड पीडीयू। और दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन को लेके, तो इंजन के अंदर एक सौ इक्यानवे किलोवाट का और साथ में पीडीयू के अंदर अट्ठाईस दशमलव छः किलोवाट का स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में रिफ्लेक्टर की पोजीशन, साथ में दो लीटर के वाटर स्टोरेज की प्रोविजनल मिल जाती है। और बात करें दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर में रियर एक्सल को लेके, तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में प्लेनेटरी रिडक्शन टाइप जो है आपको इस ट्रैक्टर की कंपनी ने रियर एक्सल डिजाइन करके दिए हैं, जिसमें आपको ब्रेकिंग डिस्क ब्रेक वाले मिलेंगे आपको इस ट्रैक्टर में, oil immerse multiplated disc brake मिलेगी। लिफ्टिंग कैपेसिटी के अंदर बात करेंगे तो ये ट्रैक्टर जो है अपने सेगमेंट में 1800 से 2000 केजी की बेहतर क्षमता वाली लिफ्टिंग कैपेसिटी लेके आता है। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में चौकोर वाली गोल तरह की हेलोजन लाइट मिल जाती है, जो कि नाइट के अंदर आपको काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी देगी। यहाँ पर कंपनी ने जो है नंबर प्लेट के लिए आपको पहले से प्रोविजनल करा के दी हुई है, साथ में इंडिकेटर और ब्रेकिंग लाइट के अंदर परफेक्ट कॉम्बिनेशन मिल जाता है। और अब जो न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर है अपने हर एक ट्रैक्टर में सिक्स ईयर की टी वारंटी भी देने लगा है। तो दोस्तों ये थी न्यू हॉलैंड कंपनी की तरफ से आने वाले न्यू हॉलैंड बत्तीस तीस एन एक्स की खूबियों से भरी फुल डिटेल रिव्यू वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।